Welcome to our one day exam classes. देखिए रेलवे का एग्जाम कैलेंडर आ चुका है और कैलेंडर के अनुसार बात करें तो एनटीपीसी का आपका एग्जाम जो होने की संभावना है वो अप्रैल 2025 में आपका एनटीपीसी का एग्जाम होने वाला है। सबसे पहले ग्रेजुएट लेवल का होगा, इसके एक महीने बाद जो है वो टेन प्लस टू वालों का एग्जाम होगा। तो अभी आपके पास चार से पाँच महीने का समय है, इन चार से पाँच महीने का आपको अच्छे से प्रयोग करना है और लगातार पिछले साल के पेपर को देखते रहना है। पिछले बार आपका एनटीपीसी की भर्ती 2019 में आई थी, जिसका पेपर आपका 2021 में कराया गया था। तो इसके ढेर सारे पेपर हमने आपको कराए हुए हैं। ये हमारा रीजनिंग का वीडियो होगा, ये रीजनिंग का हमारा नौवां वीडियो है। इसके पहले हमने आपको इसी प्रकार के आठ वीडियोज कराए हैं, जिसे आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के वहाँ पर से देख लीजिएगा। तो सी बी टी वन में देखिए तीस क्वेश्चन आपके रीजनिंग के पूछे जाते हैं और जो जितना स्कोर कर ले जाएगा उसका एनटीपीसी में उतना ही ज़्यादा मार्क मिलेंगे। तो अभी आप लोग प्रयास करिए क्या आप इन तीस प्रश्नों को पिछले साल के पेपर में से इस समय पच्चीस क्वेश्चन को सही कर पा रहे कि नहीं, इसे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करिएगा। आज का देखिए पहला क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है उस संख्या का आपको चयन करना है जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। तो प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पर है और इस सीरीज को आगे बढ़ाना है आपको। तो चलिए सबसे पहले एक बार आप लोग प्रयास करिए लगाने का। यहाँ पर देखिए सबसे पहला पद आपको दिया गया है दो, इसके बाद दस, फिर तीस और अड़सठ। तो इसको हमको देख करके कुछ मालूम चल रहा है कि कहीं पर इसमें क्यूब करके कुछ जोड़ा जा रहा है। तो अगर आप दो को देखेंगे तो दो जो हमारा कैसा आएगा, एक का क्यूब करके अगर आप एक इसमें जोड़ दें तो हमको दो प्राप्त हो जाएगा। उसी प्रकार से दस यहाँ पर लिखा गया है, दस कैसे आएगा, दो का अगर क्यूब करें और दो इसमें जोड़ दें तो दस हमें प्राप्त हो जाएगा। नेक्स्ट पद आपका तीस है, तीस में आप कैसे इसे तीस प्राप्त करेंगे, तीन का क्यूब करेंगे और तीन जोड़ देंगे तो तीस हमें प्राप्त हो जाएगा। अड़सठ कैसे प्राप्त होगा, चार का क्यूब करेंगे और चार अगर आप जोड़ दें तो अड़सठ आ रहा है। तो नेक्स्ट पद इसी हिसाब से बढ़ेगा आपका, पाँच का क्यूब करके पाँच जोड़ दें तो आपको कितना प्राप्त हो जाएगा, एक सौ पच्चीस प्लस पाँच एक सौ तीस प्राप्त हो जाएगा। तो सही ऑप्शन नंबर हमारा पहला हो जाएगा। तो इस प्रकार से सीरीज आपकी आगे बढ़ती है। तो पदों को आपको देखकर समझना होगा कहाँ पर क्यूब करके जोड़ा जा रहा है, कहाँ पर स्क्वायर करके जोड़ा जा रहा है, इसलिए आपको ये पिछले साल के पेपर कराए जाते हैं। तो इसका सही ऑप्शन होगा पहला वाला ऑप्शन। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप पहली बार चैनल पर आए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में लगी बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। अब देखिए नेक्स्ट हमारा दूसरा क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको एक आकृति दी गई है, तो आकृति को देखने के लिए आपको स्पष्ट ऊपर से आप लोग वीडियो क्वालिटी को बढ़ा लीजिएगा। तो यहाँ पर छोटे-छोटे जो अंक लिखे गए हैं वो आपको अच्छे से दिख सकेंगे। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है आयत जो है वो पुरुषों को दर्शाता है। तो आयत की संरचना कहाँ पर है, यहाँ पर है। तो इसके सामने हम लोग पुरुष लिख लेते हैं ताकि हमें क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा। नेक्स्ट क्या करें, त्रिभुज जो है वो शिक्षित वर्ग को दर्शाता है। तो त्रिभुज कहाँ पर है, ये है, इसके सामने हम लोग शिक्षित लिख लेते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है, नेक्स्ट कह रहा है वृत्त जो है शहरी क्षेत्र को दर्शाता है। तो वृत्त हमारा ये हो गया और ये शहरी क्षेत्र को दर्शा रहा है।
आगे कह रहा है वर्ग जो है वो लोक सेवक को दर्शाता है, तो वर्ग हमारा ये हो गया और ये लो लोक सेवक को दर्शा रहा है। क्वेश्चन क्या आपसे पूछ रहा है, शहरी क्षेत्र में रहने वाले शिक्षित पुरुषों की संख्या कितनी है? तो शहरी क्षेत्र का गोला कौन सा है? ये गोला है हमारा, इसके अंदर जो होंगे, और आपका शिक्षित, शिक्षित मतलब कि त्रिभुज के अंदर। नेक्स्ट आपका पुरुषों की संख्या मतलब पुरुष जो होंगे ये आपके आयत के अंदर। तो इन तीनों जो हमने आपको अंडरलाइन की है इनके अंदर आपको एक संख्या मिलेगी जो कॉमन होगी। तो यहाँ पर चार देखिए, चार आपका गोले के अंदर भी आ रहा है, त्रिभुज के अंदर भी आ रहा है, आयत के अंदर भी आ रहा है। तो शहरी क्षेत्र में रहने वाले शिक्षित पुरुषों की संख्या मात्र चार होगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर हमारा लास्ट सही ऑप्शन होगा। तो इस प्रकार से आपको बड़े सावधानी से इन प्रश्नों को करना होता है। अब देखिए नेक्स्ट हमारा तीसरा क्वेश्चन है। यहाँ पर लिखा गया कि एप्पल का कोड ये है, रैंक का कोड ये है, तो पर्पल का कोड आपको बताना है। तो ये समय बचाने वाले क्वेश्चन होते हैं, इन्हें जल्दी से आपको करना है, आगे बढ़ना है आपको। देखिए पर्पल के जो लेटर्स हैं P U R P L E, ये सभी आपको एप्पल और रैंक के अंदर देखने को मिलेंगे। तो जो एप्पल और रैंक की कोडिंग होगी लेटर्स की, वही पर्पल के लेटर्स की कोडिंग होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पी लिखा गया सबसे पहले, तो पी की कोडिंग यहाँ पर क्या लिखी गई? पी की कोडिंग यहाँ पर पाँच लिखी गई है, तो पाँच लिख दीजिए। तो पाँच से स्टार्ट होगा पर्पल का कोड। तो अभी देखिए ऑप्शन में आपको पाँच वाले पहला ऑप्शन में दिख रहा है और लास्ट वाले में दिख रहा है, तो इनमें से कोई सही होगा। तो चलिए मिला लेते हैं। तो पाँच सौ सत्रह तो दोनों जगह कॉमन है, तो हम लोग चौथे वाले लेटर्स को मिलाते हैं। यहाँ पर छः आएगा कि पाँच आएगा? तो चौथा लेटर पी है और पी की कोडिंग अभी हमने आपको बताई कि पाँच ही होगी, तो पी की कोडिंग पाँच होगी, तो लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तो पर्पल की कोडिंग लास्ट वाले ऑप्शन से होगी। तो इस प्रकार से इन क्वेश्चन को आपको जल्दी से देख करके समझना होता है। अब देखिए नेक्स्ट हमारा चौथा क्वेश्चन है। छह व्यक्ति आपको दिए गए हैं, M one, M two, M three, M four, M five और एम सिक्स, जो कि उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं और एक पंक्ति में बैठे हुए हैं। जरूर नहीं कि इसी क्रम में हो, जो ये क्रम बता रहा है उसके अनुसार आपको लगाना है, फिर आपको प्रश्न का उत्तर देना है। तो चलिए बैठालना हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिखा गया है कि एम टू और एम थ्री के बीच में केवल तीन व्यक्ति बैठे हैं। तो अगर हम यहाँ पर एम टू को बैठालते हैं और यहाँ पर एम थ्री को बैठालते हैं तो इनके बीच में तीन व्यक्ति हैं, तीन की जगह छोड़ देते हैं, एक, दो और तीन। ठीक है, आप यहाँ पर एम टू रख सकते थे, यहाँ पर एम थ्री रखेंगे तो लास्ट में ये कंडीशन जो है फॉलो नहीं होगी, इसलिए फिर से आपको उलट करके इसी प्रकार से रखना होगा। एक बार आप लोग चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्या कह रहा है, एम थ्री जो है एम फाइव के बाईं ओर निकटतम स्थान पर बैठा है, तो एम थ्री अगर बाईं ओर है एम फाइव के तो एम फाइव यहाँ पर होगा। ठीक है, तभी तो एम थ्री बाईं ओर होगा और निकटतम है मतलब बगल बगल होंगे। नेक्स्ट कह रहा है एम वन और एम फाइव के मध्य में तीन व्यक्ति बैठे हैं, तो एम फाइव ये हो गया और तीन व्यक्ति इसके बीच में बैठा लें तो पहला, दूसरा, तीसरे में तो एम टू बैठा है और यहाँ पर एम वन बैठा लें, तो इन दोनों के मध्य में तीन व्यक्ति हो गए। नेक्स्ट कह रहा है एम फोर जो है एम सिक्स के बाईं ओर निकटतम स्थान पर बैठा है, तो एम फोर यहाँ पर बैठेगा और एम सिक्स यहाँ पर बैठेगा, तभी तो इसके बाईं ओर होगा और निकटतम स्थान पर होगा। तथा एम थ्री के दाईं ओर बैठा है कौन, एम फोर, तो एम थ्री के दाईं ओर एम फोर तो बैठा ही है, मतलब हमने सही बिल्कुल लगाया हुआ है। नेक्स्ट पूछ क्या रहा है, एम थ्री और एम सिक्स के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं, तो एम थ्री ये हो गया हमारा और एम सिक्स ये हो गया, इनके मध्य में ये दो लोग बैठे हैं, एम फाइव और एम फोर। सही ऑप्शन कौन सा होगा, ये वाला लास्ट वाला, दो व्यक्ति बैठे हैं। तो बस समझ करके करते जाइए, कहीं पर कंडीशन फॉलो नहीं हो रही तो उनके जगह को आपस में चेंज कर लेंगे तो यहाँ पर जल्दी से आपके क्वेश्चन लग जाएंगे। अब नेक्स्ट हमारा पांचवा क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सात छात्र दिए गए हैं, A B C D E F और एच, एक परीक्षा को देते हैं, कोई भी दो छात्र समान अंक प्राप्त नहीं करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये डाटा आपको दिया गया। ये क्वेश्चन को करने के लिए आपको वाई ऑप्शन जाना होता है, वाई ऑप्शन आप जाएंगे तो बहुत जल्दी ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। अगर आप इसे बैठालने का प्रयास करेंगे कौन ज़्यादा अंक है कौन कम अंक है, तो इसमें आपको ज़्यादा समय लग जाएगा और एग्जाम में समय नहीं होता है। तो एग्जामिनर आपसे पूछना भी इसी प्रकार से चाह रहा है कि आप बाई ऑप्शन जाएंगे तो जल्दी हल हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर पूछ रहा है कि उनके अंकों में से निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम संभव है, तो संभव है तो जो कंडीशन ऊपर दी गई अगर वो फॉलो नहीं करेगा तो असंभव हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है कि ए बी से अधिक अंक प्राप्त करता है, तो ए को आपको पहले रखना होगा और बी को बाद में रखना होगा, क्योंकि ए के अंक ज़्यादा हैं। अब आप बाई ऑप्शन देख लीजिए, यहाँ पर तो ए को बाद में रख दिया, यहाँ पर भी ए को बाद में रख दिया बी के, तो पहले और दूसरे ऑप्शन तो गलत हो गए। अब नेक्स्ट कह रहा है कि यहाँ पर कंडीशन एक और कह रहा है, केवल दो छात्र सी से अधिक अंक प्राप्त करते हैं, तो दो छात्र सी के पहले होंगे और डी वाले ऑप्शन में केवल एक छात्र को सी के पहले रखा हुआ है, तो ये वाला भी गलत हो गया, तो एक ऑप्शन सही होगा सी वाला। इसमें सारी कंडीशन फॉलो होंगी जो ये ऊपर कह रहा है, इसे चेक कर लीजिएगा समय आपके पास हो, नहीं तो बस आपको आंसर निकालना है, आगे बढ़ना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को बाई ऑप्शन करना होता है, ठीक है, समझ गए आप लोग। अब नेक्स्ट देखिए छठवां क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखा गया है अवनीश हर्ष का मित्र है। एक वृद्ध व्यक्ति की ओर और इंगित करते हुए अवनीश ने हर्ष से पूछा कि यह कौन है, तो हर्ष ने जवाब दिया है, तो हर्ष ने जवाब दिया है, क्या जवाब दिया है, इनका पुत्र। किनका पुत्र मतलब कि वृद्ध व्यक्ति का जो पुत्र है, तो हम लोग बना लेते हैं यहाँ पर वृद्ध व्यक्ति बना लिया, तो वृद्ध व्यक्ति मतलब इनका पुत्र, वृद्ध व्यक्ति का ये पुत्र हो गया, एक जनरेशन नीचे कर दिया। इनका पुत्र मेरे पुत्र का चाचा है, अगर चाचा है तो पुत्र का जो भाई होगा वही तो हर्ष होगा जो कह रहा है कि मेरे पुत्र, मतलब कि हर्ष का जो पुत्र होगा उसका चाचा कौन होगा, वृद्ध का पुत्र, मतलब हर्ष का भाई तो चाचा लगेगा इसके पुत्र का। तो मतलब वृद्ध वृद्ध जो आदमी है उसके दो पुत्र हो गए, एक ये हो गया और एक हर्ष स्वयं हो गया। तो अभी आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, वृद्ध व्यक्ति का हर्ष से क्या संबंध होगा, तो वृद्ध व्यक्ति क्या लगेगा हर्ष का, पिता लगेगा, क्योंकि उसके दो लड़के हैं, एक चाचा लगेगा इसके लड़के का और एक हर्ष है, तो वृद्ध व्यक्ति हर्ष का क्या लगेगा, पिता लगेगा। सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। तो ये क्वेश्चन इस प्रकार से आपके बनते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए सातवां क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसका चौथे शब्द के साथ में वही संबंध है जो पहले का दूसरे के साथ में है। जैसे यहाँ पर कमीज का संबंध पतलून के साथ में है, वैसा टेबल का आपको संबंध बताना है। तो देखिए शर्ट और ट्राउजर जो होते हैं एक सेट में होते हैं, ठीक है, कमीज और पतलून एक सेट होता है ना पहनने के लिए। उसी प्रकार से मेज का सेट किसके साथ होगा, कुर्सी के साथ में होता है। तो मेज और कुर्सी एक साथ आते हैं, जैसे कमीज और पतलून एक साथ आते हैं। सही ऑप्शन दूसरा वाला होगा। नेक्स्ट देखिए आठवां क्वेश्चन है, उस पद का आपको चयन करना है जो प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आ सकता है। तो प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पर है। तो अभी आप इस सीरीज को देखिए कि ए से देखिए हमारे पहले लेटर को ए से सी हो रहा है और सी से ई हो रहा है, ई से जी हो रहा है। तो ए से अगर सी हुआ है मतलब ए का स्थान पहला होता है, सी का तीसरा होता है और ई का पांचवा होता है और जी का सातवां होता है। तो नेक्स्ट पद नौवां वाला आएगा और नौ नंबर पर हमारा आई होता है। तो आई से स्टार्टिंग होगी इसकी। तो आई से तो दो ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो नेक्स्ट लेटर आपको मिलाना ही पड़ेगा। सी से एफ हो रहा है, सी का स्थान होता है तीसरा और एफ का स्थान होता है छठवां। इसके बाद देखिए जे मिल रहा है आपको, जे का स्थान होता है दसवां और ओ यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर नेक्स्ट लेटर मिल रहा है, ओ का होता है पंद्रह। तो यहाँ पर सीरीज कैसे आगे बढ़ रही है, पहले तीन की बढ़ोतरी की गई है, फिर चार की बढ़ोतरी, फिर पाँच की बढ़ोतरी, तो नेक्स्ट पद आपका छः से बढ़ेगा, मतलब कि पंद्रह छः इक्कीस वाला यहाँ पर होना चाहिए। तो इक्कीस किस लेटर का होता है, इक्कीस अगर अल्फ़ाबेट में देखेंगे तो यू होता है। तो आई के बाद आपको यू रखना पड़ेगा। तो किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर तीसरे में है। तो जैसे सीरीज आगे बढ़ेगी बस वैसे आपको सीरीज को बिल्कुल पकड़ करके इन क्वेश्चनों को आपको करना होता है। अब देखिए नेक्स्ट हमारा नौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से दो इस प्रकार से संबंधित हैं कि एक दूसरे का खंडन करते हैं, तो वे कथन कौन से हैं। मतलब ये चार कथन आपको दिए गए हैं, इन चारों में से दो कथन वो हैं जो एक ही बात की अपोजिट बात कर रहे हैं, तो उनको हमको पकड़ना है। तो चलिए एक कथन को पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा गया है सभी हाथी बिल्लियों के समान हैं, ठीक है, हाथी जो हैं वो बिल्लियों के समान है, सभी हाथी। नेक्स्ट में कह रहा है कुछ हाथी बिल्लियों के समान नहीं है, तो ये दोनों ही तो एक दूसरे का खंडन कर ही रहे हैं। पहला ये कह रहा है कि सभी हाथी बिल्लियों के समान है, अब ये कह रहा है कि कुछ हाथी बिल्लियों के समान नहीं है, तो पहला और दूसरा ही एक दूसरे खंडन कर दिए। तो ए और बी वाले कथन जो हैं एक दूसरे के अपोजिट बात ही कह रहे हैं, तो सही ऑप्शन कौन सा होगा, सही ऑप्शन नंबर हमारा चौथा हो जाएगा। तो यही आपको पकड़ना था कि एक कथन दूसरे का खंडन कौन सा कह रहा है, तो वो पहला दूसरा होगा। नेक्स्ट देखिए दसवां क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसका तीसरे शब्द के साथ में वही संबंध है जो दूसरे शब्द का पहले शब्द के साथ में है। तो ये हम आपको एक ही सेट के सारे क्वेश्चन इसमें आपको कराएंगे। और पिछले बार आपके सी बी टी वन में तीस क्वेश्चन रीजनिंग के पूछे गए थे और इस बार भी तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पैटर्न और लेवल लगभग आपका सेम ही रहेगा, बस थोड़ा से क्वेश्चन को आपको इधर उधर घुमा करके पूछा पूछा जा सकता है, इसलिए पिछले साल के आपको पेपर को अवश्य लगा करके जाने हैं सारे आपको क्वेश्चनों को। हम आपको जीके की भी सीरीज करा रहे हैं और आपके लिए रीजनिंग के भी आपको सेट करा रहे हैं, सारे आपको प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश की राजधानी जो है लखनऊ है, तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल होगी। सही ऑप्शन नंबर हमारा तीसरा हो जाएगा। बहुत ही ये सिंपल सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। अब देखिए नेक्स्ट हमारा ग्यारह नंबर क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि आलोक और अनिल की वर्तमान आयु का अनुपात जो है वो तीन अनुपात चार है। यदि आलोक की आयु अब से 20 वर्ष बाद बासठ वर्ष की होगी तो अनिल की वर्तमान आयु कितनी है ये आपको बतानी है। तो यदि यहाँ पर कह रहा है कि आलोक और अनिल की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो यदि आलोक की आयु अब से 20 वर्ष बाद, तो मतलब कि यहाँ पर आलोक जो है वो तीन है, तो थ्री एक्स प्लस अगर हम यहाँ पर 20 कर लें, 20 वर्ष बाद बासठ होगी तो यहाँ पर से x की वैल्यू हमको निकल आएगी, तो x बराबर कितना आ जाएगा, थ्री एक्स बराबर बासठ में बीस घटाएंगे तो आ जाएगा बयालीस और x बराबर आ जाएगा चौदह, चौदह तीन बयालीस, तो x बराबर चौदह आ गया। तो इस समय वर्तमान आयु जो होगी चौदह तीन बयालीस वर्ष होगी आलोक की, और चौदह चौको छप्पन वर्ष होगी किसकी, अनिल की। पूछा किसकी गया आपसे, अनिल की वर्तमान आयु जो है वो इस समय छप्पन वर्ष होगी। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा, सही ऑप्शन नंबर हमारा लास्ट वाला हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट हमारा बारह नंबर क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि यदि कथन लिखा गया है सभी आदमी धनी है, ये बात झूठ है, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन निश्चित रूप से सही होगा, इसको आपको बताना है। तो सभी आदमी धनी है, ये बात झूठ है, ये बात आपको देखनी है, ठीक है। तो अब यहाँ पर से ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो सकता है, कोई आदमी धनी नहीं है, बात बिल्कुल सत्य नहीं हो सकती है, निश्चित रूप से हम नहीं कह सकते। निश्चित रूप से सत्य ये हो सकती है कि कुछ आदमी धनी नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये बात इसने झूठ कही है ना कि सभी आदमी धनी है। अगर ये बात अगर झूठ है तो निश्चित रूप से सत्य यही हो सकता है कुछ आदमी धनी नहीं होंगे, तभी तो हमारा ये कथन पहला वाला झूठ होगा। तो सही ऑप्शन नंबर हमारा तीसरा हो जाएगा। तो बड़े समझ करके क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा। अब देखिए नेक्स्ट हमारा तेरह नंबर क्वेश्चन है। चार आपको अक्षर समूह दिए गए हैं, तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और एक असंगत है, तो असंगत की आपको पहचान करनी है। तो हमने आपको बताया था कि जो भी असंगत जब भी आप पूछेगा तो आपको चारों ऑप्शन को चेक करना होगा। तो यहाँ पर देखिए ओ क्यू एस को चेक कर लेते हैं कि इनके स्थानों में क्या चेंजमेंट की गई है। तो ओ का स्थान अल्फाबेट में पंद्रह होता है, क्यू का होता है सत्रह और एस का होता है उन्नीस, ठीक है। नेक्स्ट को देख लीजिए जे एल और एन को। जे का स्थान होता है दस, एल का स्थान होता है बारह और एन का स्थान होता है चौदह। ए डी जी को देख लेते हैं, ए का स्थान होता है एक, डी का चार और जी का आपका सात। नेक्स्ट को भी देख लीजिए यू डब्ल्यू वाई, इनके अल्फ़ाबेट में स्थान होते हैं इक्कीस, तेईस, पच्चीस। कुछ समझ में आ रहा है आपको इसमें से कौन सा असंगत होगा? तो देखिए पंद्रह से सत्रह हो रहा है और सत्रह से उन्नीस, मतलब कि सब पदों में दो की बढ़ोतरी की जा रही है। दस से बारह, बारह से चौदह, ठीक है, ये भी आपका उसी क्रम में है। एक से चार, तो यहाँ पर तीन की बढ़ोतरी की गई, और चार से सात यहाँ पर भी तीन की, तो यहाँ पर दो की बढ़ोतरी हुई थी और यहाँ पर इसने तीन की बढ़ोतरी कर दी। नेक्स्ट देख लेते हैं, इक्कीस से तेईस हो रहा है, दो की बढ़ोतरी, तेईस से पच्चीस दो की, मतलब कि इन तीनों में आपकी दो दो की बढ़ोतरी कर रहा है, इसमें, इसमें और इसमें, लेकिन ये तीसरा वाला है इसमें इसने तीन की बढ़ोतरी कर दी, तो असंगत कौन सा हो गया? यही तीसरा वाला ऑप्शन हो गया जो इनसे अलग होगा। अब देखिए नेक्स्ट चौदह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखा गया है कि निश्चित कूट भाषा में रोर को ये लिखा जाता है उर्दू, तो उर्दू को उसी कूट भाषा में आप क्या लिखेंगे? तो रोर को हम लोग देख लेते हैं कि रोर से उर्दू कैसे बनेगा। आर का स्थान कितना होता है? आर का स्थान होता है अठारह और यू का स्थान कितना होता है इक्कीस, तो मतलब कि इसमें तीन बढ़ा है ये लेटर पहला वाला। नेक्स्ट को देख लेते हैं, ओ का स्थान जो होता है वो होता है पंद्रह नंबर पर ओ, और नेक्स्ट are जो है वो आ गया है बगल में, तो आर मतलब कि आर अठारह पर होता है, तो यहाँ पर भी तीन बढ़ा है। ए होता है पहले नंबर पर और डी होता है चौथे पर, तो ये भी आपका तीन आगे बढ़ा है। तो सारे जो लेटर्स हैं वो तीन तीन से आगे बढ़े हुए हैं। तो वैसे हम लोग उर्दू को बढ़ा देते हैं। यू का स्थान होता है कौन सा? इक्कीस नंबर पर यू होता है, तो इक्कीस से अगर तीन बढ़ाएंगे तो चौबीस मिलेगा और चौबीस नंबर पर एक्स होता है, तो पहला लेटर हमारा एक्स आएगा और वो आपके ऑप्शन नंबर तीसरे में आपको सबसे पहले एक्स ही रख दिया है और किसी में एक्स नहीं रखा, तो तीसरे वाले ऑप्शन को सही करिए और आगे बढ़ जाइए। और अगर आपको चेक करना हो तो आगे लेटर्स में आप तीन तीन बढ़ा करके चेक कर लीजिएगा, तीसरा ही ऑप्शन आपको मिलेगा। अब देखिए नेक्स्ट हमारा पंद्रह नंबर क्वेश्चन है और ये कह रहा है कि पंजाब को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो प्रयाग को आप कैसे लिखेंगे? तो इसको भी चेक कर लेते हैं कि पंजाब कैसे आपका लिखा गया है। तो पी का स्थान कितना होता है? पी का स्थान होता है, अगर आप देखेंगे तो अल्फ़ाबेट में सोलहवें नंबर पर पी होता है, ठीक है। और ओ का स्थान कितना होता है? ओ का स्थान होता है पंद्रह, तो मतलब कि एक कम किया गया, पहले वाले लेटर में एक कम किया गया है। नेक्स्ट को देख लेते हैं, यू का देखिए स्थान होता है इक्कीस नंबर पर और एस का स्थान कितना होता है उन्नीस। तो अभी यहाँ पर आपसे दो की कमी की गई, पहले एक की कमी की गई थी, फिर नेक्स्ट में दो की कमी की गई। तीसरा जो यहाँ पर लेटर है, यहाँ पर एन देखिए लिखा गया है, एन होता है चौदह नंबर पर और के होता है हमारा ग्यारह नंबर पर, तो यहाँ पर तीन की कमी कर गई, कर दी गई। नेक्स्ट को देख लेते हैं, जे का स्थान, जे का स्थान होता है दस नंबर पर और दस से देखिए के कर दिया गया ना, तो के का स्थान होता है ग्यारह, तो अब यहाँ पर एक बढ़ा दिया गया।
नेक्स्ट देखिए, ए यहाँ पर एक नंबर पर होता है और सी यहाँ पर तीन नंबर पर होता है, तो मतलब यहाँ पर दो की बढ़ोतरी की गई। और नेक्स्ट हमें भी तीन की करेगा क्योंकि यहाँ पर चल भी रहा है इसी प्रकार से, माइनस एक, माइनस टू, माइनस थ्री, फिर प्लस एक, प्लस टू, प्लस थ्री, इस प्रकार से ये आपकी लेटर्स बढ़ रहे हैं। तो वैसे हम प्रयाग को करेंगे, पी देखिए, पी हमारा एक कम हो जाएगा, तो पी के पहले क्या आता है, पी के पहले जो आता है वो ओ आता है, तो ओ से ही स्टार्टिंग करनी है। और ओ वाले आपके पास दो ऑप्शन है, एक पहला ऑप्शन है, एक दूसरा ऑप्शन है, तो इसे लास्ट में मिला लीजिए, जेड को मिला लेते हैं तो हमें आंसर मिल जाएगा जल्दी से। लास्ट वाले पद को मिलाते हैं, जेड और जे में से कोई एक होगा, तो जी जो हमारा बढ़ेगा वो तीन से आगे बढ़ेगा, तो जी होता है सात नंबर पर, सात तीन दस, मतलब कि दस नंबर पर जे आता है, तो ऑप्शन नंबर हमारा सही हो जाएगा दूसरा वाला। तो इस प्रकार से आपको सभी कुछ नहीं मिलाना होता है, जहां से आपको आंसर मिले वहीं पर से आपको मिलाइए, बहुत ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना है, यही हम आपको सिखाने का प्रयास कर रहे हैं। अब देखिए नेक्स्ट हमारा सोलह नंबर क्वेश्चन है, इससे तीन चार क्वेश्चन आपके बनेंगे इस तालिका से। तो इस तालिका को हम लोग पहले ढंग से समझ लेते हैं कि लिखा क्या गया है। लिखा गया कि 2013 से लेकर के 17 तक के दौरान चाय के बागान द्वारा किए गए व्यय जो है करोड़ों में दर्शाया गया है और तालिका को आपको ध्यान से प्रश्न का उत्तर देने के लिए समझना है। तो यहाँ पर देखिए तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह ये आपको पाँच वर्षों का विवरण दिया गया है और लिखा गया है, थोड़ा सा आप लोग वीडियो क्वालिटी को बढ़ा लीजिएगा ताकि ये छोटा छोटा जो लिखा गया है आपके पास समझ में आए। यहाँ पर लिखा गया है सैलरी, फिर fuel, bonus, interest on loans और टैक्सेज, जिसका हिंदी रूप भी यहाँ पर लिखा गया है, उसे भी आप लोग देख लीजिएगा। तो पूछा क्या जा रहा है आपसे क्वेश्चन, किस वर्ष में कर और ऋण पर ब्याज पर हुआ कुल व्यय जो है ईंधन आदि पर हुए व्यय से कम है। समझ गए आप? तो चलिए समझाते नहीं समझे हो आप। तो लिखा गया किस वर्ष कर मतलब कि टैक्स और ऋण पर ब्याज मतलब कि इंटरेस्ट ऑन लोन्स, इन दोनों पर हुआ जो व्यय है वो ईंधन पर हुए व्यय से कम है। ईंधन यहाँ पर है तो इन दोनों को जोड़ लेते हैं हम लोग और देख लीजिए किसमें कम आ रहा है इन दोनों का योग। तो अठारह छः चौबीस हो गया, ये तो बीस से ज़्यादा हो गया तो गलत हो गया पहला वाला, कह रहा है कम है ना किसमें, और यहाँ पर बाईस छः अट्ठाईस एक उनतीस हो गया, यहाँ पर तेईस लिखा गया, ये भी ज़्यादा हो गया तो ये भी गलत हो गया। 2015 में देख लेते हैं तो सोलह आठ आपका चौबीस हो गया, यहाँ पर उन्नीस लिखा गया, ये भी आपका ज़्यादा ही हो गया, कह रहा है कम कौन सा होगा टैक्सेज में। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर, तो सत्रह छः यहाँ पर तेईस होगा और यहाँ पर अट्ठाईस लिखा गया है। तो इन दोनों का योग जो है कर और ऋण पर ब्याज, इन दोनों पर जो हुआ व्यय है वो किस में कम है, किस सन में, तो 2016 में, 2016 वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत ही छोटे छोटे आंकड़े हैं और जल्दी से आपको इन्हें सही करना होगा, इससे आपके दो तीन क्वेश्चन और पूछे गए हैं।
अब नेक्स्ट देखिए, इसी से आपका सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा गया है। अब इसमें क्या कह रहा है, 2013 से लेकर के 17 तक के वेतन पर औसत वार्षिक व्यय लगभग कितना था, ये आपको बताना है। तो 2013 से 17 तक का पूरा आपका डाटा पाँच साल का वेतन मतलब कि सैलरी, इस सैलरी वाले जहाँ पर लिखा गया साठ, अड़सठ, बासठ और सड़सठ, चौरासी, इन सबको आपको जोड़ना है और बटे पाँच कर दीजिएगा। आंसर आपको अगर एवरेज आपको निकालना आता होगा तो आंसर आ जाएगा अड़सठ पॉइंट फाइव एट। ये सब कुछ आपसे जुड़ा रहा है, ठीक है, पॉइंट में भी आपसे जुड़ाने का प्रयास कर रहा है, बिल्कुल एग्जैक्ट डाटा निकलेगा जब आप पॉइंट को जोड़ेंगे, नहीं तो ये अड़सठ भी देखिए ऑप्शन में दिया गया है, तो इसमें आपसे पूरा एग्जैक्ट डाटा पूछने का प्रयास किया है, तो योग के योग करके पाँच से आपको भाग करना पड़ेगा, तीसरा ऑप्शन आ जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट हमारा अठारह नंबर क्वेश्चन है, ये भी इसी तालिका से क्वेश्चन आया है। तालिका में कह क्या रहा है, पाँच वर्षों की अवधि में हुए वे की परास वे की इनमें से किस मद के लगभग समान थी, आपको बताना है। तो सबसे पहले आपको परास समझना होगा, परास क्या होता है। परास होता है मैक्सिमम वैल्यू जो होगी माइनस मिनिमम वैल्यू, इन दोनों का घटा करके अगर आप लिखेंगे तो उसकी रेंज आपको निकल आती है, ठीक है। तो अगर आप सैलरी के रेंज की बात करेंगे तो सैलरी का अगर हम रेंज की बात करें इन पाँच वर्षों में तो सैलरी सबसे ज़्यादा थी चौरासी और सबसे कम है यहाँ पर साठ। पॉइंट को छोड़ दीजिएगा नहीं तो बहुत समय लग जाएगा। तो इसकी अगर रेंज की बात करेंगे सैलरी की तो यहाँ पर से चौबीस आ जाएगा। उसी प्रकार से फ्यूल की देख लीजिए, फ्यूल की मैक्सिमम कितनी है, तीस है, और मिनिमम की बात करेंगे तो उन्नीस है। तो यहाँ पर अगर हम लगभग की बात करेंगे तो लगभग रेंज आपकी निकल कर आएगी ग्यारह। बोनस की रेंज देख लेते हैं, बोनस मैक्सिमम बोनस कितना है, पॉइंट नाइन है, और मिनिमम कितना है, पॉइंट फोर है। तो इसे अगर आप अंतर करेंगे तो पॉइंट फाइव आ जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं interest on loans, interest on loans जो होगा उसको देखिए मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, दस, और मिनिमम वैल्यू कितनी है, चार या फिर पाँच मान लीजिए इसे, तो ये पाँच आ गया इंटरेस्ट ऑन लोन्स। टैक्सेस को देख लेते हैं, टैक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पर बाईस है और मिनिमम वैल्यू कितनी है, अगर इसे हम सोलह पॉइंट एट को सत्रह मान लें तो ये भी आपका सत्रह पाँच बाईस हो जाएगा। तो पूछा क्या गया आपसे क्वेश्चन कि किस मद में लगभग समान है आपकी परास रेंज। तो अगर आप देखेंगे इंटरेस्ट ऑन लोन्स और टैक्सेज में परास की रेंज लगभग आपको पाँच देखने को मिल रही है, तो यही समान होंगी। और ऑप्शन नंबर क्या होगा, ये यहाँ पर इंग्लिश में लिखा था, हिंदी में होगा ऋणों पर ब्याज और कर का, इन दोनों की रेंज या परास लगभग समान है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा हमारा लास्ट वाला ऑप्शन। ठीक है, समझ गए आप, ये रेंज सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है।
अब देखिए ये क्वेश्चन है हमारा एक और उन्नीस नंबर, इसमें कह रहा है कि पिछले वर्ष की तुलना में लगभग इस वर्ष में वेतन पर व्यय की वृद्धि लगभग 20 परसेंट से अधिक थी, वो आपको निकालनी है। तो सैलरी यहाँ पर लिखी गई है 20 परसेंट अधिक जो होगा, जैसे यहाँ पर सिक्सटी लिखा गया ना, तो सिक्सटी का अगर आप 20 परसेंट निकालेंगे तो सिक्सटी का 20 परसेंट कितना होता है, बारह आपका होगा। तो लगभग बारह अगर आपकी आगे बढ़ रही है तो समझ जाइए कि बीस परसेंट होगा। तो साठ से तो अड़सठ ही हो रहा है, तो ये बीस परसेंट तो हुआ नहीं। अड़सठ से बासठ हो गया, बासठ सड़सठ हो गया, ये भी नहीं बढ़ेगा। लगभग बारह से ज़्यादा बढ़े आपका, तो सड़सठ से चौरासी हो रहा है, ये लगभग आपका बीस परसेंट से ज़्यादा है, पच्चीस परसेंट की बढ़ोतरी है ये। इसलिए ऑप्शन नंबर आपको 2017 वाला सही करना पड़ेगा। वर्ष 2017 में वेतन पर व्यय की वृद्धि 20 परसेंट से अधिक होगी, तो सही ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा तीसरा, 2017 में। नेक्स्ट देखिए 20 नंबर क्वेश्चन है, ये भी आपका सीटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन आया है। सात व्यक्ति हैं पी क्यू आर एस और ए बी डी, इनको एक सीढ़ी में एक के ऊपर एक बैठे हैं, जरूरी नहीं कि इसी क्रम में हो, तो जैसा ये क्रम कह रहा है वैसे हम लोग बैठाना स्टार्ट करेंगे। आप लोग भी लगाना स्टार्ट करिए। क्या कह रहा है, बी ना तो ऊपर बैठा है ना तो नीचे बैठा है, चलिए इसका ध्यान रखेंगे हम लोग। केवल चार व्यक्ति पी और आर के मध्य में बैठे हैं, तो यदि यहाँ पर हम पी को बना लें और आर को बना लेते हैं तो इनके मध्य में चार व्यक्ति होंगे, एक दो तीन और चार, टोटल सात व्यक्ति हैं, तो इन दोनों को मिलाकर के छह व्यक्ति तो बैठ ही गए। आप आर को ऊपर रख सकते थे, पी को नीचे रखेंगे तो आगे कंडीशन गड़बड़ा जाएगी, फिर आपको लौट करके पी को ऊपर रखना पड़ेगा, आर को नीचे रखना पड़ेगा। एक बार आप लोग इसे चेक कर लीजिएगा। आगे क्या कह रहा है, एस ए के ठीक ऊपर बैठा है, तो अभी तो एस और ए को नहीं बैठा पाएंगे। आगे कह रहा है आर और डी के मध्य में केवल एक व्यक्ति बैठा है, तो आर तो हमको यहाँ पर मिल रहा है, अगर डी हम यहाँ पर बैठा दें तो इन दोनों के मध्य में एक व्यक्ति यहाँ पर तो बैठा ही हुआ है। अब हम एस और ए को बैठा सकते हैं क्योंकि दो स्थान एक साथ आपको रखने हैं। एस ए के ठीक ऊपर है तो एस ए के ठीक ऊपर होगा तो एस यहाँ पर होगा और ए यहाँ पर होगा, समझ गए। यही दो स्थान आपको मिलेंगे क्योंकि इसके बाद एक स्थान मात्र खाली है, छः को तो हमने बैठा ही दिया है। और कह रहा है आर और डी के मध्य में केवल एक व्यक्ति है, आर और डी के मध्य में एक व्यक्ति है तो बैठा ही चुके थे। डी एस के नीचे बैठा है, डी जो है एस के नीचे है, ये बात बिल्कुल सही हो गई। बी जो है क्यू के ऊपर बैठा है और कह रहा है कि बी ना तो नीचे बैठा है ना तो ऊपर बैठा है, तो अगर बी नीचे और ऊपर नहीं बैठा है और एक ही स्थान खाली है तो बी यहाँ पर बैठेगा और क्यू सबसे नीचे बैठेगा, क्योंकि लिखा हुआ है ना बी जो है क्यू के ऊपर बैठा है। तो अब देखिए सातों लोग बैठ गए, पहले पी हो गया, S A D B R Q, ये स्थान हो गए और ये सब फॉलो कर रहे हैं। अब पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि समूह जो बना रहे हैं लोग उसमें से समूह से संबंधित कौन सा नहीं है। तो चार ऑप्शन को देख लेते हैं, इसमें से कौन सा सही नहीं लग रहा हमको देख लेंगे। बी क्यू लिखा गया है, बी क्यू का मतलब है बी हमारा ऊपर है और क्यू हमारा नीचे है और एक छोड़ करके रखा गया है, ठीक है, एक बढ़ा करके नीचे की ओर रखा गया है, ठीक है, समझते हैं। डी और बी लिखा गया है, डी बी जो है वो जस्ट नीचे रख दिए गए हैं, तो अभी ये असंगत हो सकता है। पी और ए को देख लेते हैं, पी से ए देखिए एक छोड़ करके नीचे आया ना, तो ये और ये आपके संगत हैं। एस और डी को देख लेते हैं, एस भी आपका डी एक छोड़ करके डी आपको मिलेगा, तो ए पहला, तीसरा और चौथा संगत है, डी बी में एक स्थान नहीं छोड़ा गया है इसलिए असंगत होगा कौन सा, दूसरा वाला, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा समय लेने वाला क्वेश्चन था क्योंकि इसमें पहले आपको बैठालना भी था, फिर आपको ऑप्शन भी चेक करने थे, इसलिए आपका समय लगेगा इस क्वेश्चन में। अब देखिए नेक्स्ट हमारा इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, उस पद का आपको चयन करना है जो प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकता है, ठीक है। तो अभी हम लोग चेक कर लेते हैं इसके न्यूमेरिकल वैल्यू को। यहाँ पर देखिए दो से देखिए पाँच हो रहा है, मतलब कि यहाँ पर तीन आगे बढ़ा है नंबर वाला, फिर पाँच से दस हुआ, मतलब कि ये पाँच आगे बढ़ रहा है। नेक्स्ट दस से सत्रह हुआ है तो सात आगे बढ़ा है, तो अगला पद कैसे बढ़ेगा, तीन से पाँच, पाँच से सात, सात से नौ। तो ये ऑड अगर आप बढ़ाएंगे, नौ बढ़ाइए, सत्रह नौ छब्बीस, तो छब्बीस यहाँ पर आपको दो ऑप्शन में दिख रहा है, एक इस ऑप्शन में और एक इस ऑप्शन में। तो इनके आगे तो ए लिखा गया है, तो ए को मिलाएंगे तो नहीं आंसर मालूम चलेगा, तो लास्ट वाले को मिला लीजिए ओ और एन को, उससे आपको मालूम चल जाएगा। एफ से देखिए एच हो रहा है, एफ का स्थान कितना होता है, सिक्स नंबर पर एफ होता है और एच का स्थान आठ होता है, तो मतलब कि दो आगे बढ़ाएं। और फिर जे हो रहा है, जे कितना होता है दस नंबर पर, मतलब फिर आपके दो आगे बढ़ा लेटर। और एल कितना होता है, एल का स्थान होता है बारह, दो फिर से आगे बढ़ा, तो अब नेक्स्ट बारह दो चौदह, चौदह नंबर पर क्या होता है, चौदह नंबर पर हमारा एन होता है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो आपको चालाकी करनी है, जरूरी नहीं कि आप सारे लेटर्स को मिलाएं, जहां पर से आंसर निकले उतना आप समय को बचाना है आपको, समय बहुत कीमती है एग्जाम में आपके। अब देखिए नेक्स्ट हमारा बाईस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर पांच मित्र हैं A B C D E, इनमें आपको बताया जा रहा है कोई उम्र में बड़ा है और कोई हाइट में छोटा बड़ा है। इस प्रकार के क्वेश्चन करने के लिए मैंने आपको बताया था कि इनको बाई ऑप्शन करना होता है आपको, ठीक है। बाई ऑप्शन करेंगे तो बहुत जल्दी आपके क्वेश्चन हल होते हैं। जब भी आपसे पूछे कौन सा क्रम संभव नहीं है या फिर संभव है तो बाई ऑप्शन चेक करिए, इनको आपको लगाने की आवश्यकता नहीं है। आपसे सिर्फ पूछा गया उनकी आयु का, ठीक है। तो यहाँ पर ऊंचाई और छोटाई बढ़ाई का आपको ध्यान नहीं देना है, जहाँ पर आयु की बात की गई है बस उसको आपको पकड़ना है। जैसे यहाँ पर लिखा गया बी जो है सी से आयु में बड़ा है, तो अगर बी बड़ा होगा तो बी पहले आएगा और सी हमेशा बाद में आएगा। तो इसी को पकड़ के चेक कर लेते हैं कि कौन सा संभव नहीं होगा।
तो यदि हम यहाँ पर सी वाले ऑप्शन में देखें तो बी को इसने बाद में कर दिया, सी को इसने बड़ा कर दिया आयु में, तो यही तो संभव नहीं होगा भाई, बी तो पहले ही होगा और सी बाद में होगा, तो यही कंडीशन गड़बड़ा जाएगी। और जल्दी से सही करिए सी वाले ऑप्शन को और आगे बढ़ जाइए। तो हमने बताया ना भाई, ऑप्शन करेंगे तो सब कुछ आपको लगाने की आवश्यकता नहीं है, नहीं तो आप एग्जाम में ऐसा होगा कि आप उनको बड़ा करके लगा रहे हैं, छोटा करके बढ़ा रहे हैं, फिर उनकी आयु को लगा रहे हैं, तो फिर तो आपका समय निकल गया। अब देखिए नेक्स्ट हमारा तेईस नंबर क्वेश्चन है। ये कथन निष्कर्ष से क्वेश्चन आया है। कथन में कह रहा है कि सभी कुत्ते जो हैं वो स्तनपायी हैं और कोई भी पशु कुत्ते नहीं है। तो चलिए हम लोग इन्हें वेन डायग्राम से बना लेते हैं। सभी जो कुत्ते का गोला होगा वो स्तनपायी के अंदर होगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं सभी जो कुत्ते हैं वो क्या कह रहा है कि स्तनपायी हैं, तो स्तनपायी के अंदर होगा। अब नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है कि कोई भी पशु कुत्ते नहीं है, तो कोई भी जो पशु होगा वो कुत्ते के साथ अटैच नहीं होगा। तो एक कंडीशन ये हो सकती है कि पशु को अलग कर लीजिए, ये एक कंडीशन हो गई। इसमें कई आपके निष्कर्ष दिए गए हैं ना, इसलिए आपको कंडीशन बनानी पड़ेगी। तो एक कंडीशन ये होगी कि पशु बिल्कुल से अलग हो गया। एक कंडीशन ये हो सकती है कि स्तनपायी के अंदर पशु का पूरा गोला आ सकता है, उससे ही आपका कथन जो है कोई पशु कुत्ते नहीं है, ये भी वाला सही हो सकता है, क्योंकि कुत्ते से हमको अटैच नहीं करना है। तो एक कंडीशन ये आपकी हो गई। दूसरी, तीसरी हो सकती है कि कोई पशु का गोला आधा अटैच कर सकता है स्तनपायी के साथ में, तब भी हमारा जो कोई पशु कुत्ते नहीं है वो भी वाला कथन सही रहेगा। तो ये तीन कंडीशन आपकी बन सकती है। तो चलिए चेक कर लेते हैं कहे क्या रहा निष्कर्ष है। कोई भी पशु स्तनपायी नहीं है, कोई भी पशु स्तनपायी नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि हो सकता है ना पशु इसमें अटैच भी हो सकता है और अंदर भी हो सकता है, तो ये बात हमारी गलत हो जाएगी। कह रहा है कि तार्किक रूप से सत्य जो कथन हो पालन कर रहा है उसको हमको सही करना है। कुछ पशु स्तनपायी नहीं है, कुछ पशु स्तनपायी नहीं है, तो ये आपका कुछ क्या सभी पशु स्तनपायी भी हो सकते हैं, तो ये भी आप गलत हो गया। जो बिल्कुल सही हो आपको वही आपको बताना है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, कोई भी कुत्ता पशु नहीं है, सिर्फ यही कंडीशन सबसे सही होगी, ठीक है, क्योंकि कोई भी कुत्ता पशु नहीं है और कथन में कह भी रहा है कोई भी पशु कुत्ते नहीं है, तो पशु और कुत्ते एक साथ आपस में कहीं भी अटैच नहीं हो सकते हैं, सिर्फ तार्किक रूप से यही सत्य हो सकता है। और बाकी कंडीशन है ये या तो इस चित्र से या इस चित्र से, बाकी कंडीशन में सही होंगे, लेकिन हमेशा जो सही होगा वो कोई भी कुत्ता पशु नहीं है, ये हमेशा सही होगा, क्योंकि कुत्ते और पशु को अटैच आप नहीं कर सकते हैं। सभी स्तनपायी कुत्ते हैं, सभी स्तनपायी कुत्ते नहीं हैं, सभी कुत्ते स्तनपायी हैं, ये भी गलत हो गया। तो सिर्फ मात्र सही कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर केवल तीसरा ही पालन करेगा, ठीक है। इस प्रकार ये समझना होगा क्वेश्चन को कितनी कंडीशन बन सकती है। अब नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर हमारा ये चौबीस होगा। इसमें कह रहा है कि विशिष्ट कोड में इसको ये लिखा जाता है, तो इसको आप क्या लिखेंगे।
तो विशिष्ट कोड समझने के लिए अगर आप यहाँ पर ध्यान दें, एन का नंबरिंग होती है, एन होता है हमारा चौदह नंबर पर और जी होता है हमारा सेवन नंबर पर। तो मतलब अगर आप यहाँ पर देखें तो ये सात की कमी हो गई, समझ गए। अब डी का स्थान कितना होता है, डी का स्थान होता है चौथा, और यू का स्थान कितना होता है इक्कीस। अगर यहाँ यहाँ पर आप देखें तो इनमें जो कमी हो रही है वो नौ की कमी हो रही है, क्योंकि डी से अगर आप नौ कम करेंगे तो पीछे की ओर आपको यू मिलेगा जाकर के, ठीक है। उसी प्रकार से आर का जो नंबरिंग होती है अल्फ़ाबेट में वो अठारह होती है और जी की नंबरिंग होती है सेवन। तो अठारह में से अगर आप कम करेंगे ग्यारह तभी तो आपके सात मिलेगा। तो मतलब पहले सात कम हुआ, फिर नौ कम हुआ, फिर ग्यारह कम हुआ। नेक्स्ट को देख लेते हैं, डब्लू होता है हमारा तेईसवें स्थान पर और डब्लू से हो जा रहा है पी, और पी की नंबरिंग होती है सोलह। तो अब कितनी कमी हुई, तेईस से सोलह जा रहा है, मतलब फिर से माइनस सेवन। तो ये सीरीज आगे बढ़ रही है, पहले माइनस सात से माइनस नौ से माइनस ग्यारह, फिर फिर आपकी माइनस सात से माइनस नौ और माइनस ग्यारह। इस प्रकार से तीन तीन के आपके ग्रुप में ये आपकी नंबरिंग आपकी हो रही है, घट घट रहे हैं, ठीक है। उसी प्रकार से आपको इसको भी करना है। तो एम को आपको पहले माइनस सात घटा दीजिए, एम का स्थान होता है तेरह, और तेरह से अगर आप सात घटाएंगे तो छः मिलेगा, और छः नंबर पर होता है एफ। तो एफ से आपको स्टार्टिंग करनी होगी, एफ से स्टार्टिंग तो चारों में कर रहा है ये, तो हम लोग काम करते हैं लास्ट वाले को मिला लेते हैं, लास्ट को मिला लेंगे तो आंसर आपको मालूम चल जाएगा। जे को मिला लीजिए, जे को माइनस ग्यारह कम करेंगे तो जे का स्थान कितना होता है, दस होता है। दस से अगर माइनस ग्यारह कम करेंगे तो दस तो हमारे ए तक आ जाएंगे, और ग्यारह नंबर जेड, जेड से मतलब एक कम और तो वाई आपको मिलेगा। मतलब कि अगर हम जे से ग्यारह कम करेंगे तो वाई मिलेगा, और वाई सिर्फ रखा गया है लास्ट वाले ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर हमारा डी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। तो पहले और लास्ट को मिला लेंगे तो जल्दी आपको लग जाएगा, बाकी अगर आप मिलाएंगे तो समय आपको लग सकता है। अब देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक विशिष्ट कोड भाषा में हॉर्स आर एनिमल को ये लिखा जाता है। तो एनिमल्स आर मैमल्स को ये लिखा जाता है, आर हॉर्सेज मैमल्स को ये लिखा जाता है। तो किसी कोड भाषा में एनिमल को आप कैसे लिखेंगे, तो कहाँ पर कॉमन मिल रहा है हम लोग समझ लेते हैं। देखिए हॉर्सेज आर यहाँ पर लिखा गया है और आर हॉर्सेज यहाँ पर लिखा गया है, तो इनके कोडिंग भी सेम होगी। तो कोडिंग यहाँ पर देखिए हैच का निशान मिल रहा है, यहाँ पर भी हैच है, एट द रेट यहाँ पर भी, एट द रेट यहाँ पर है। तो मतलब कि आर हॉर्सेज की कोडिंग जो हो जाएगी वो हैच और एट द रेट हो जाएगी। और एनिमल यहाँ पर मिल रहा है तो एनिमल का सिर्फ एक कोड बचता है और वो क्या होगा, एल यू। तो एनिमल का कोड जो होगा वो एल यू होगा, किस ऑप्शन में रखा गया, ऑप्शन नंबर सी में। तो ऐसे ये आपको पहचानना होगा। इसके और भी आपके दोनों से किसी और प्रकार से भी निकाल सकते हैं, लेकिन सबसे सिंपल तरीका यही आपका था।
अब देखिए फिर आपका ये क्वेश्चन आ गया, इसमें केंद्र की ओर मुख करके व्यक्तियों को बैठालना है और व्यक्तियों की संख्या कितनी है, तीन, तीन, छः और आठ, मतलब कि आठ लोगों को बैठालना है। तो सबसे पहले हम लोग एक गोला को बना लेते हैं। इसमें आठ लोगों को बैठालने के लिए केंद्र की अंदर की ओर अगर मुख करें तो आप यहाँ पर से बैठालना स्टार्ट करिए, अगर बाहर की ओर मुख करेंगे तो ऊपर से बैठालना स्टार्ट किया करिए। ये एक ट्रिक होती है केंद्र की ओर बैठालने के लिए। तो चलिए देखते हैं क्या कह रहा है। ए सी के दाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, तो ए सी के दाईं ओर, तो सी अगर यहाँ पर बैठा लेंगे तो दूसरा स्थान मतलब पहला ये हो गया, दूसरा यहाँ पर ये हो जाएगा, तो ए दाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठ गया। नेक्स्ट क्या कह रहा है कि सी जो है डी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, सी डी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर, तो डी यहाँ पर होगा क्योंकि डी का बायां होगा तीसरा, तभी तो सी मिलेगा, पहला दूसरा तीसरा, ठीक है, डी यहाँ पर बैठ गया। नेक्स्ट क्या कह रहा है, बी सी के बगल में नहीं बैठा है, तो बी सी के बगल में नहीं बैठा तो एक स्थान ये हो गया, एक स्थान यहाँ, यहाँ पर बी नहीं बैठेगा। टोटल लोग हैं आठ, तो एक दो तीन चार पाँच स्थान तो भर गए, छः सात आठ, मतलब आ, इन तीनों स्थान पर बी बैठ सकता है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, बी जो है ई के दाईं ओर दूसरे स्थान पर है, तो ई का दायां कैसे पड़ेगा, ई अगर यहाँ पर बैठेगा तभी तो ई के दाईं ओर दूसरे स्थान पर बी बैठेगा, क्योंकि बी की तो कंडीशन ही है कि इन तीन जगह पर बी बैठ ही सकता है। अब आगे क्या कह रहा है कि डी जी के, डी तथा जी के बीच में केवल एक व्यक्ति बैठा है, तो डी ये है और जी को अगर हम यहाँ बैठा दें तो एक व्यक्ति ई बैठेगा। जी जो है एच के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, तो जी यहाँ पर है तो एच का स्थान तो ये बचेगा ही बचेगा, तो टोटल हमारे आठ लोग ये बैठ गए। पूछ क्या रहा है, जी के सी के सापेक्ष जी की स्थिति, तो सी, सी के सापेक्ष जी की स्थिति क्या है, सी के अगर आप देखेंगे तो बाईं ओर पहला दूसरा तीसरा होगा, तो बाईं ओर तीसरा होगा जी सी के सापेक्ष। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर हमारा तीसरा सही हो जाएगा। तो ऐसे ये क्वेश्चन आपके बनते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, आपको बताना है कि 2.84 घंटों को घंटों मिनट और सेकंड में चेंज करना है। ये क्वेश्चन मैंने आपको सिखाया हुआ कैसे करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर 2.84 लिख लीजिए और 2 तो यहाँ पर आपको दशमलव के इधर मिल ही रहा है, मतलब कि दो घंटे तो निश्चित है। तो पहला ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन और चौथे ऑप्शन में दो घंटे पहले आपको मिल जाएंगे, घंटे निश्चित हैं जो दशमलव के लेफ्ट साइड में होंगे। अब आपको देखिए चौरासी से मतलब पॉइंट एट फोर से आपको मिनट निकालने के लिए, क्योंकि एक घंटे में मिनट की संख्या साठ होती है तो साठ से मल्टीप्लाई कर दीजिए और जो दशमलव के लेफ्ट साइड आ जाएगा वही मिनट आपके हो जाएंगे। तो इसे अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा पचास पॉइंट फोर ज़ीरो, मतलब कि पचास जो आ गया ये मिनट हमारा आ गया। तो पचास किसमें रखा गया, ये नीचे सी और डी दोनों में रखा गया है। तो अभी पॉइंट के बगल में फोर जीरो भी तो है, इसमें आपको देखिए अब ये मिनट है आपका, तो मिनट आपका एक आपके एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, तो इसे आप साठ से फिर से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो छः चौको चौबीस, तो चौबीस पॉइंट जीरो जीरो। अब पॉइंट के बगल में जीरो जीरो आ गया, तो अब ये वैल्यू हो गई आपकी सेकंड की। तो दो घंटे पचास मिनट और आपके चौबीस सेकंड वाला ऑप्शन सही होगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपके बनते हैं। कहीं पर आपसे घंटे मिनट सेकंड में पूछेगा, तो कहीं से आप पर वर्ष महीने और दिन पूछता है। तो ऐसे ही आपको मल्टीपल करके क्वेश्चन को करना होता है। जो दशमलव के लेफ्ट साइड आता जाए उसे आप लोग पकड़ते जाइए। अब देखिए नेक्स्ट हमारा अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, उस पद का आपको चयन करना है जो प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आ सकता है। ठीक है, जैसे यहाँ पर ए से जी हो रहा है, पहले लेटर को देखिए तो ए का स्थान पहला होता है और जी का स्थान सेवन नंबर पर होता है अल्फ़ाबेट में। फिर एल आपका, एल का स्थान कितना होता है बारह और पी का स्थान कितना होता है सोलह। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है, पहले छः बढ़ा आगे, फिर पाँच बढ़ा आगे और फिर चार बढ़ा आगे। तो नेक्स्ट पद मतलब कि छः पाँच चार, तो तीन से आगे बढ़ेगा, एक एक घट रहा है, तीन से आगे बढ़ाएंगे तो सोलह तीन उन्नीस, मतलब उन्नीस नंबर का लेटर जो होता है वो होता है एस। एस से स्टार्टिंग होगी, चारों ऑप्शन में ये दिया गया है। नेक्स्ट को आपको मिलाना ही पड़ेगा दोनों को। सी से देखिए आई हो रहा है, सी का स्थान होता है तीसरा और आई का स्थान होता है नौवां। फिर इसके बाद पी आ रहा है, पी का स्थान होता है सोलह और एक्स का स्थान होता है चौबीस। तो अभी हम लोग देख लेते हैं कैसे आगे बढ़ रही है। तीन से देखिए नौ हो रहा है, मतलब कि छः आगे बढ़ा, और नौ से देखिए सोलह हो रहा है, मतलब कि सात आगे बढ़ा, और सोलह से चौबीस हो रहा है, मतलब आठ आगे बढ़ा। तो इसमें पदों की बढ़ोतरी मतलब लेटर्स की बढ़ोतरी हो रही है। सिक्स सेवन एट, तो नेक्स्ट वाला नाइन से आगे बढ़ेगा। नाइन का मतलब कि चौबीस के बाद दो लेटर और आपके होते हैं, और वाई और जेड, और फिर सेवन आपको आगे से लेने पड़ेंगे, तो सेवन नंबर पर जी होता है, तो जी यहाँ पर आएगा। एस के बाद जी, अभी जी वाले दो ऑप्शन आपके मिल गए, इसमें भी आपको लास्ट का फिर चेक करना पड़ेगा। ए का स्थान देखिए पांचवा होता है और ई के बाद जे आ रहा है यहाँ पर तीसरा लेटर जो है, और जे का जे का स्थान जो होता है वो दसवां होता है, और ओ का स्थान पंद्रह होता है, टी का स्थान बीसवां होता है। मतलब ये पाँच पाँच से आगे बढ़ा है, पाँच दस पंद्रह बीस, तो पच्चीस वाला जो होगा वो हमारा लास्ट वाला लेटर होगा। तो पच्चीस नंबर पे क्या होता है, वाई होता है। तो एस जी वाई, इसमें आपको तीनों मिलाने पड़ गए हैं, इसलिए समय लग गया, वरना दो मिल जाते हैं तो जल्दी आपके लग सकता था ये क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं।
ये हमारा उनतीस नंबर क्वेश्चन है, इसमें दिशाओं का क्वेश्चन है, तो चलिए बना लेते हैं। सबसे पहले दिशा, ये आपकी पूर्व दिशा हो गई, ये आपकी पश्चिम दिशा हो गई, ये आपकी उत्तर दिशा और ये आपकी दक्षिण दिशा। अब क्या क्या रहा है, आदमी सूर्योदय की दिशा में 10 मीटर आगे चलता है, तो सूर्योदय पूर्व की तरफ होता है, तो 10 मीटर आगे यहाँ पर से चलाएंगे, 10 मीटर चल गया, पहुँच गया यहाँ पर। कह रहा है कि फिर 10 मीटर अपने दाईं ओर चलता है, तो यहाँ पर अगर खड़ा है, मुख इसका पूर्व की ओर है, तो दाईं ओर किधर होगा, दाईं ओर इसके नीचे होगा, 10 मीटर और चला दिया इसको, अब यहाँ पर पहुँच गया। नेक्स्ट क्या कह रहा है, उसके बाद हर बार अपने बाईं ओर मुड़ने पर वो 5 मीटर, 15 मीटर और 15 मीटर चलता है, तो तीन बार इसे हम लोग बाईं ओर मुड़ाते हैं। तो अगर बाईं ओर की बात करेंगे तो पहले चलेगा पाँच बायां, ये इधर पाँच बायां हो गया। अभी यहाँ, अब यहाँ से इसका बायां जो होगा वो ऊपर की ओर होगा पंद्रह, तो दस यहाँ पर आ गया और पाँच यहाँ पर आ गया, तो अभी ये यहाँ पर पहुँच गया। नेक्स्ट कह रहा है कि फिर पंद्रह चलना है बाईं ओर, तो बायां बायां इस साइड होगा, पंद्रह चलेगा, मतलब कि पाँच ये हो गया और दस ये हो गया, यहाँ पर ये पहुँच गया और नीचे यहाँ पर पाँच, मतलब कि मूल स्थान से पाँच मीटर उत्तर की ओर ये होगा। पूछ क्या रहा है, सिर्फ दिशा पूछ रही है ना, प्रारंभिक बिंदु से सिर्फ दिशा, तो प्रारंभिक प्रारंभिक बिंदु से सिर्फ दिशा होगी उत्तर की ओर। सही ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा, यही आपसे पूछा जा रहा था। अब नेक्स्ट देखिए, ये लास्ट नंबर क्वेश्चन होगा और ये तीस नंबर क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ, एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहे हैं। निम्नलिखित श्रृंखला में से कौन सा पद जो है संबंधित नहीं है, मतलब कि ये सीरीज देख लीजिएगा कैसे आगे बढ़ रही है, कोई एक पद जो है इसमें गलत तरीके से लिखा गया है, उसकी आपको पहचान करनी है, ठीक है। तो इसको आप लोग करने का प्रयास करिएगा, थोड़ा दिमाग आपका लगेगा कि कहीं पर आपको मल्टीपल करके कुछ जोड़ना पड़ेगा। तो वैसे आप लोग को थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे के जा रहा हूँ कि इसमें मल्टीपल करके कहीं पर जोड़ना है, कहीं पर मल्टीपल करना है, ठीक है। तो उसमें एक पद कहीं पर गड़बड़ हो जाएगा और चार पद यहाँ पर दिए गए हैं, तो एक पद कहीं पर गड़बड़ लिखा गया है, उसको आपको समझना है। काफ़ी कम लोग इसका जवाब दे पाएंगे, तो आप लोग प्रयास करिएगा, देखते हैं कितना लोग इसे उत्तर दे सकते हैं, ठीक है। तो हमने आपको इस सेट में तीस क्वेश्चन कराए हैं और तीस ही क्वेश्चन आपके रीजनिंग के पूछे जाते हैं। तो आपने इनमें से क्या, मेरी आशा है कि आप अगर 22 से 23 क्वेश्चन भी सही कर पा रहे हैं तो आप बढ़िया स्टूडेंट की श्रेणी में आएंगे। धीरे धीरे हम आपको 30 में 30 सही करना बता देंगे और एग्जाम हॉल में समय अगर आपके पास रहेगा तो आप 30 में 30 भी कर सकते हैं। समय कम रहा तो कम से कम आप 28 क्वेश्चन तो एग्जाम हॉल पर बना करके ही आएंगे, अगर इसी प्रकार का इसी लेवल का क्वेश्चन आपके पेपर में एग्जाम में पूछा जाता है। हम आपके लिए देखिए जीके और जीएस की सीरीज भी चला रहे हैं और एलपी एंड टेक्नीशियन का पिछले साल का पेपर भी कराए हैं, तो उनको भी आप लोग देखिए। पहले आपका एलपी का टेक्नीशियन का पेपर लगेगा, आरपीएफ का पेपर लगेगा, जेई का पेपर लगेगा। उसके बाद आपका अप्रैल में जो डेट, एक लगभग डेट आई थी, एक नोटिस आपका आया था पहले, उसके अनुसार चलें तो अप्रैल में आपका पेपर ग्रेजुएट लेवल का होगा एनटीपीसी का, ठीक है। उसके एक महीने बाद टेन प्लस टू का होगा। तो समय आपके पास कम है, क्योंकि एनटीपीसी में आपको सबसे ज़्यादा तैयारी करनी होती है, क्योंकि इसमें कोई डिग्री नहीं मांगी आपसे, कोई टेक्निकल डिग्री नहीं मांगी है, मात्र आपके पास टेन प्लस टू है तो आप फॉर्म डाल सकते हैं। और वैकेंसी भी कम है, इसलिए आपको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। जहाँ पर भी आपके पास डिग्री या टेक्निकल डिग्री नहीं है तो वहाँ पर आपको ज़्यादा मेहनत करनी है। जहाँ पर कुछ डिग्रियाँ या फिर टेक्निकल डिग्री मांग लेता है वहाँ पर भीड़ कम हो जाती है, तो वहाँ पर आप थोड़ा कम भी पढ़ेंगे तो चल जाएगा, लेकिन एनटीपीसी में कम पढ़ाई नहीं चलेगी। तो ये हमारा रीजनिंग का नौवां सेट था। इसके पहले आठ सेट हमने आपको कराए हैं, जिसे आप लोग प्ले स्टोर में जाकर के वहाँ पर से देख सकते हैं। किसी प्रश्न में डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं और इस प्रश्न का आप लोग उत्तर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए आओ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।